दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं टीम इंडिया इस विश्व कप पर कब्जा जमाए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, लगातार तीन मुकाबले में तीन जीत हासिल करने वाले टीम इंडिया के सामने अब चुनौती लेकर खड़ी है बांग्लादेश की टीम। अनएक्सपेक्टेड मुकाबले में बांग्ला टाइगर्स कर सकते हैं एक बड़ा उलटफेर। सज चुका है ऐतिहासिक स्टेडियम। तो आखिर इंडिया और बांग्लादेश के बीच कब और कहां खेले जाने वाले कांटे का मुकाबला, कितने बजे से होगी इसकी शुरुआत, आखिर किन बड़े बदलावों के साथ बांग्लादेश से चुनौती लेने वाली है टीम इंडिया, क्या रहने वाली है दोनों टीमें, क्यों टीम इंडिया के लिए यह मैच चिंता का विषय बना हुआ है, सब कुछ हम आपको अपनी इस वीडियो में दिखाएंगे। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि Rohit, कोहली और राहुल में से कौन बांग्लादेश के खिलाफ शतक लगा सकता है? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि उम्मीद की जा रही थी, भारतीय टीम ने आईसीसी वनडे वर्ल्ड कप में अब तक बेहद शानदार खेल दिखाया। टूर्नामेंट की मेजबानी कर रहे भारत को खिताब जीतने का प्रबल दावेदार माना जा रहा है और अपने करोड़ों फैंस की उम्मीद पर खरा उतरते हुए Rohit शर्मा की टीम ने लगातार तीन मैच में जीत हासिल करते हुए अपनी मजबूत दावेदारी पेश कर दी है। ऑस्ट्रेलिया अफगानिस्तान के बाद चिर प्रतिद्वंदी पाकिस्तान की टीम इंडिया ने एक तरफा मुकाबले में हराया। अब भारत का अगला मैच एक ऐसी टीम से है जिसके खिलाफ हाल ही में हार का सामना करना पड़ा था। हालांकि भारतीय टीम के सामने इस आईसीसी वनडे वर्ल्ड कप में अब तक कोई भी टीम टिकती नजर नहीं आ रही है। Rohit शर्मा की टीम ने पहले तीनों ही मुकाबले विरोधी टीम को लगभग एक तरफा अंदाज में हराया है। ऑस्ट्रेलिया जैसी खतरनाक टीम को भारतीय गेंदबाजों ने एक सौ निन्यानवे रन पर ढेर कर दिया, फिर इकतालीस दशमलव दो ओवर में चार विकेट गंवाकर जीत हासिल की। अफगानिस्तान ने दो सौ बहत्तर रन का स्कोर खड़ा किया तो 35 ओवर में इसे हासिल कर भारत ने आठ विकेट की जीत हासिल की। पाकिस्तान की टीम के एक सौ इक्यानवे रन पर समेटकर तीस दशमलव तीन ओवर में ही तीन विकेट गंवाकर जीत दर्ज कर ली। लेकिन आगे का सफर इतना आसान नहीं रहने वाला है। आईसीसी वनडे वर्ल्ड कप में लगातार तीन जीत दर्ज करने के बाद भारतीय टीम का मुकाबला अब एक और पड़ोसी देश बांग्लादेश के साथ है। उन्नीस अक्टूबर को यह match Pune Maharashtra cricket association stadium में खेला जाना है, जिसकी शुरुआत भारतीय समय अनुसार एक बार फिर से दोपहर दो बजे से होने वाली है। बांग्लादेश की टीम भी किसी से कम नहीं है। अफगानिस्तान की टीम को पहले मैच में हराने के बाद बांग्लादेश को लगातार दो मुकाबले में हार मिली है। इंग्लैंड और फिर न्यूजीलैंड ने उसे हार का मजा चखाया। भारत के खिलाफ टीम कड़ी टक्कर दे सकती है, ऐसा केवल हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि खुद टीम इंडिया भी इससे वाकिफ है। इसी कारण तो भारतीय टीम बांग्लादेश के खिलाफ वर्ल्ड कप मुकाबले में सावधान रहने वाली है। इसका सबसे बड़ा कारण उनका पिछला रिकॉर्ड है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, पिछले चार में से तीन वनडे मुकाबले में इस टीम ने टीम इंडिया के खिलाफ जीत हासिल की है। श्रीलंका में खेले गए हालिया एशिया कप के मुकाबले में भी भारत को बांग्लादेश ने छह रन से हराया था। यानी कि सितारों से सजी टीम इंडिया बांग्लादेश के सामने पूरी तरीके से नेस्तनाबूद हो जाती है, जो कि एक चिंता की बात है। उनके पास एक से बढ़कर एक खिलाड़ी मौजूद हैं जो भारतीय टीम के लिए परेशानी खड़ी कर सकते हैं। पूरी दुनिया इस मुकाबले को देखने के लिए बेकरार है, जिसका लाइव प्रसारण टीवी स्क्रीन पर स्टार स्पोर्ट्स के चैनल पर किया जा रहा है। तो वहीं स्टार के ही प्लेटफॉर्म डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर आप इस ब्लॉकबस्टर मुकाबले को देख सकते हैं, वो भी बिल्कुल मुफ्त में। यानी कि क्रिकेट प्रेमियों के लिए इससे बड़ी खुशखबरी कुछ नहीं हो सकती।
हालाँकि बांग्लादेश को कमजोर नहीं आंका जा सकता है, ये हम पहले से ही कह रहे हैं। उनके पास कई बड़े खिलाड़ी हैं। चलिए सबसे पहले आपको बांग्लादेश की प्लेइंग इलेवन दिखा देते हैं। तो जहां उनके पास ओपनिंग क्रम में लिटन दास के साथ तंजीद हसन की जोड़ी मौजूद है, तो वहीं मध्य क्रम में एक से बढ़कर एक खिलाड़ी नजमुल हुसैन संतो के साथ कमाल के ऑलराउंडर मेहंदी हसन मिराज और खुद कप्तान शाकिब अल हसन से लेकर मुशफिकुर रहीम जैसे दिग्गज विकेट कीपर बल्लेबाज बांग्लादेश की टीम में चार चांद लगाते हैं। उनके अलावा महमूदुल्लाह और तौहीद हृदय जैसे टैलेंटेड खिलाड़ी टीम इंडिया को कई बड़े झटके दे सकते हैं। उनके अलावा गेंदबाजी क्रम भी बांग्लादेश का बिल्कुल सटीक है। तस्कीन अहमद के साथ मुस्तफिजुर रहमान और शरीफुल इस्लाम आगे उगलते हुए भारतीय बल्लेबाजों को अच्छा खासा परेशान कर सकते हैं। यानी कि बांग्लादेश से निपटना इतना आसान नहीं रहने वाला है। हालांकि भारतीय टीम भी किसी से कम नहीं है। कप्तान Rohit Sharma red hot form में चल रहे हैं, तो शुभमन गिल भी किसी भी पल बल्ले से धमाल मचा सकते हैं। किंग कोहली की तो क्या ही तारीफ की जाए। उनके अलावा पिछले मैच में अर्धशतक ठोकने वाले अय्यर का बल्ला भी गरज रहा है, तो वहीं कमाल लाजवाब राहुल भी शतक जड़कर अपनी काबिलियत साबित कर चुके हैं। हार्दिक पांड्या तो किसी भी परिस्थिति से मैच का रुख पलटने में माहिर है, तो वहीं RavindraJadeja और कुलदीप यादव की फिरकी अकेली पूरी की पूरी बांग्लादेश पर भारी है। उनके अलावा मोहम्मद सिराज और JaspritBumrah के साथ Shardulthakur की रफ्तार और स्विंग गेंद बल्लेबाज को भी बांग्लादेश को भी दिन में तारे दिखाने में माहिर है। यानी कि मुकाबले में एक बार फिर रोमांच सभी हदों को पार करेगा। लेकिन दोस्तों, आपको क्या लगता है कि कौन सा भारतीय खिलाड़ी बनेगा बांग्लादेश के खिलाफ मैन ऑफ द मैच? हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।